हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए कच्चे नारियल के लड्डू की इंस्टेंट रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे आप 15 मिनट में बना सकते हैं और एकदम कुछ ही सामान में आसानी से बन जाता है और बनाने में कोई तामझाम नहीं है, इजी वे में आप आसानी से बना सकते हैं और ये लड्डू एकदम जूसी बनता है। तो फिर चलिए बनाते हैं। नारियल लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना होगा कच्चा नारियल। आज मैं यहाँ पे एक पीस ही कच्चा नारियल ली हूँ। अब क्या करना है, जो इसका ब्राउन पार्ट है ना, अब इसे छील के अच्छी तरह से निकाल लेना है। ध्यान से, सावधानी से निकालना है क्योंकि ये थोड़ा सा सख्त होता है। अब हमने सारे नारियल को छील लिया है। छीलने के बाद आप देख सकते हैं थोड़ा सा ये मोटा वाला नारियल है। मोटा नारियल का लड्डू बहुत ही टेस्टी बनता है, मिठास रहता है और जो थोड़ा सा सॉफ्ट रहता है, जिसका स्किन एकदम पतला रहता है, उस नारियल का लड्डू थोड़ा सा टेस्ट में कम रहता है। अब इस नारियल को हमें ग्रेट करना है, उसके लिए ग्रेटर लेंगे और ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। आप चाहें तो मिक्सी के जार में भी पीस सकते हैं, लेकिन क्या होता है कि बहुत ज़्यादा वो चिकना पिसा जाता है, इसीलिए ग्रेटर से पहले ग्रेट कर लें। अब देखिए हमने सारे नारियल को ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। मोटे साइज़ वाला से किया है तो थोड़ा सा मोटा मोटा निकला है। आप चाहें तो बारीक वाला से भी कर सकते हैं, लेकिन बारीक वाला में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो दूसरा मैं ट्रिक बताती हूँ क्या करना है। मोटा वाला से ग्रेट कर लें, उसके बाद एक मिक्सी का जार लें, जार में सारे नारियल को डाल दें। अब सारे नारियल को हमने मिक्सी के जार में डाल दिया है तो क्या करना है, पल्स मोड में इसे दो बार चलाना है, बस दो ही बार। और यदि आप ज़्यादा बार चलाएंगे तो चटनी की तरह हो जाएगा, एकदम चिकना। तो हल्का हल्का जो ये बड़े बड़े पीसेस दिख रहे हैं ना, वो अच्छी तरह से पिसा जाए, बस उतना ही पीसना है। अभी नारियल पिस चुका है। पीसने के बाद आप देख सकते हैं कुछ हल्का सा चिकना है, कुछ पीसेस में है, तो ऐसे ही हमें चाहिए। अब नेक्स्ट स्टेप क्या करना है कि एक कढ़ाई लेंगे, उसमें एक चम्मच घी डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि नारियल में खुद का तेल रहता है। तो बस एक ही चम्मच में सिर्फ कढ़ाई को चिकना करना है, उसे ज़्यादा नहीं डालना है। अब ये घी गर्म हो गया है तो बहुत ज़्यादा भी घी को गर्म नहीं करना है। अब सारे नारियल को डाल देना है और गैस का फ्लेम स्टार्टिंग में लो रखें। अब एक बार मिक्स कर लेते हैं और गैस का फ्लेम मीडियम कर देते हैं। मीडियम फ्लेम में इसे पाँच से सात मिनट तक भूनना है, बस उसे ज़्यादा नहीं भूनना है। ये कच्चा नारियल का लड्डू है तो इसमें बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि इसमें एक अलग खुशबू रहती है नारियल में। नारियल लड्डू एक ऐसी मिठाई है कि आप सोचो और फटाफट बना लो। तो अब ये अच्छी तरह से भुन गया है, पाँच मिनट हो गया है। तो अब इसमें डालेंगे मिल्क मेड। यदि आपके पास मिल्क मेड नहीं है तो आप इसकी जगह एक कप दूध डालें, क्योंकि हमेशा ऐसा नहीं होता है कि हर घरों में मिल्क मेड मिलता ही है। तो बस एक चम्मच बड़ा चम्मच से डाल देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालें, बस एक ही चम्मच में हो जाएगा ये आसानी से। और ऐसा नहीं है कि मिल्क मेड डालने से ज़्यादा टेस्टी बनता है, मेरे पास था इसीलिए मैं डाल रही हूँ। और मेरे पास नहीं भी रहता है ना तो क्या करती हूँ, एक कप दूध डाल देती हूँ और मलाई थोड़ा सा डाल देती हूँ, तो बहुत ही अच्छा बन जाता है। तो अब ये देखिए अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। तो अब इसमें एक चम्मच शक्कर डालेंगे, एक ही चम्मच डालना है क्योंकि मिल्क मेड बहुत ज़्यादा मीठा होता है। तो आप मीठा अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं।
अब इसे डाल के दो मिनट के लिए ही मिक्स करना है, बहुत ज़्यादा देर नहीं भूनना है। अभी नारियल अच्छी तरह से पूरा मिक्स हो गया है, कलर भी हल्का हल्का चेंज हो गया है। तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। अब हमने नारियल के मिक्सचर को एक प्लेट में निकाल लिया है। तो अब ये थोड़ा सा ठंडा हो गया, बहुत ज़्यादा भी ठंडा नहीं करना है, इतना ठंडा करना है कि जैसे आप हाथ में उठाएं तो उठे। तो क्या करना है, स्टार्टिंग में आप चाहें तो थोड़ा सा हाथ में घी लगा लें या फिर बिना घी का इस तरह से गोल गोल लड्डू बना लें। थोड़ा सा गीला रहता है ना तो आसानी से फटाफट बन जाता है लड्डू। अब देखिए पूरी अच्छी तरह से गोल हो गया है। तो अब ये लड्डू बन के रेडी हो, हो गया है। तो बाकी का भी सेम इसी तरह से बना लेंगे। दूसरा है क्या, आप लड्डू बना लें इस तरह से, जैसे नॉर्मल बनाते हैं वैसे ही बना लेना है। दूसरा तरीका है कि थोड़ा सा सूखा नारियल लें, डेसिकेटेड नारियल, और इस तरह से ऊपर कोट कर दें। तो ये देखने में सुंदर लगता है, इसीलिए कर रहे हैं। ज़रूरी नहीं है कि हल्का सा कोट करना ही है, नॉर्मल तरीके से भी नारियल का लड्डू बना सकते हैं। तो बस इसी तरह से बाकी का भी लड्डू बना के रेडी कर लेंगे। अब ये सारे लड्डू बन के रेडी हो गए हैं। मैंने एक ही नारियल का लड्डू बनाया है, तो आप देख सकते हैं कितना सारा बन के रेडी हो गया है। तो आप इस तरीके से बना सकते हैं और कोई कह भी नहीं सकता है कि ये घर की बनी हुई लड्डू है। खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है और अंदर से एकदम जूसी रहता है। और फ्रेंड्स, एक बात का और ध्यान रखना है कि इस लड्डू को आप एक हफ्ते से ज़्यादा नहीं रख सकते हैं, ख़राब हो जाता है। तो मैं आपको एक पीस तोड़ के दिखाती हूँ कि अंदर से कितना ज़्यादा सॉफ्ट है। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।